एक्सरसाइज 13.1 का question no.5 देखते हैं फिफ्ट question में दिया है express each of the following as product of powers of their prime factors तो यहाँ देखो जो numbers दिया हुआ है इसको हमको exponential form में ही लिखना है लेकिन product में लिखना है उसके prime factor के product के power में लिखना है अब यह क्या चीज होता है आपको जैसे कि पहला number दिया है 648 आपको कुछ निकरना है 648 का LCM निकाल देना है और आपको यह देखना है कि कौन सा number कितने बार repeat हो रहा है ठीक है जिससे वो divide हो रहा है ठीक है जितने बार वो repeat होगा वो उसका exponent हो जाएगा जो base होगा उसका exponent साथ में multiply करके तो मैं जो बोल रहा हूं वो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा जगा अब आपन इसको solve करेंगे चलिए इसको आपन whiteboard में आपन solve करते हैं 5th question का जो पहला problem दिया है वो है 648 अब इसको करना क्या है सिर्फ इसका LCM निकालना है और LCM निकालने के बाद जो नमबर जितने बाद repeat हो रहा है उसको exponential form में लिख देना है ठीक है देखे जैसे 648 है तो सबसे पहले देखो तो 2 से तो divisible है क्योंकि last में even number है तो 2 से divide कर लेते हैं यह 236 हो गया यह 224 और 248 यह फिर से आप देखोगे तो 2 से divisible है क्योंकि last में 4 है जब कभी last में even number हो त 2 से divisible होता है तो इसको divide करते हैं देखो 2 1s 2 हो गया यहां बज़िया 1 और यह इधर होगे 6 और 2 6s 12 और यह 2 2s 4 फिर से last में 2 है तो 2 से divisible है 2 8s 16 और 2 1s 2 अब यह 81 देखो अब क्या करेंगे 2 से है तो हम divide कर चुके है 2 से divisible नहीं है तो 3 से try करेंगे 3 से नहीं होगा तब 4 स और उसके बाद नहीं होगा तब 5 से ठीक है तब पहले आब इसको 3 से divide करते है 3 से divisible है देखो 3 2s 6 होगा यहां 2 बज़ गया यह होगे 21 तो 3 7s 21 27 फिर से 3 से divisible है 3 9s 27 होता है और 9 को 3 से divide करेंगे तो 3 आएगा 3 को 3 से divide करेंगे तो 1 आ जया देखो यहां पर इसका जो factor है इ 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 2 तीन बार 2 रिपेट हुआ है फिर इंटू 4 बार 4 रिपेट हो रहा है 1 2 3 4 तो 3 इंटू 3 इंटू 3 इंटू 3 इंटू 3 इंटू 3 इंटू 3 अभी इन दोनों को exponential form में आपन लिख सकते हैं इसको लिख सकते हैं आपन 2 का cube multiply as it is और 3 raised to the power 4 तो यह है वो prime factor जिसको जो product of prime factor ठीक है जिसको question में लिखने के लिए हमको इस तरीके से बताया है तो आगे देखते हैं इसका जो second problem है सारे questions को इसी के तरह के solve करना है second यह 405 405 का पहले आप LCM निकाल लो 405 तो last में कभी भी अगर 5 या 0 हो तो 5 से divisible होता है उसको 5 से आप divide कर सकते हो यह 2 से divide नहीं होगा आप चाहो तो 3 से try कर सकते हो 3 बंजा 3, 3 बंजा 9 ठीक है 3 से divisible है अपन 3 से कर लेते है तो 3 बंजा 3 हो गया और यहोगे 10 तो 3 बंजा 9 फिर यहाँ चले गया 1 यह हो गया 15 3 5 15 अब देखते हैं फिर से 3 से divisible है क्या 3 4 12 हाँ है 3 से 3 से divide करेंगे तो 3 4 12 यह हो गया 15 3 5 15 यह ज़रूरी नहीं कि मैं 3 से कर रहा हूं तो आप भी 3 से ही करो यह एक process होता है कि आप smallest number से divide करना शुरू करो तो division easy हो जाता है आप चाहो त देखेंगे तो 45 3 से divisible है यह 3 1 3 3 5 15 अब 3 से फिर से 5 को divide कर सकते है 15 को divide कर सकते है 35 15 अब यह जो 5 है तो सिर्फ 5 से divide होगा ठीक है मैं यहाँ पर 3 से divide करते हो continue ठीक है आप चाहो तो पहले 5 से divide कर सकते हो उसके बाद जो भी number आएगा आप उसको 3 से divide कर सकते हो तो इसका जो factor तरह आएगा factor लिख लो 1 2 3 4 4 times में 4 times 3 repeat हो रहा है 3 into 3 into 3 into 3 into 5 अब 3 raised to the power 4 into 5 यह इसका answer होगा 5th का जो 3rd question दिया हुआ है देखो 5th का 3rd में दिया है 540 अब इसके last में 0 है यह 2 से भी divisible है 5 से भी divisible है आप जिससे चाहो उससे divide करके स्कायल से हम निकाल सकते हो ठीक तो पहले 2 से ही करते है जीरो है तो वो even मतलब 2 से divisible है हमेशा याद रखना तो यह तो 2 2s आ 4 हो गया य 1s are 2, 2 3s are 6 और 1 इधर चले गया तो यह हो गया 10, 2 5s are 10 अब इसको 5 से आपन डिवाइड कर सकते है क्योंकि last में 5 है तो 5 से try करते है यह हो गया 5, 5 2s are 10 और इधर बज गया 3 तो यह हो गया 35, 5 7s are 35 अब यह 3 से divisible है यहाँ भी आप चाहो तो 3 से डिवाइड कर सकते है उसको answer किसी भी तरीके से सेम आएगा आप किसी भी नमबर से डिवाइड कर लो तो 3 9s अब 27 हो गया फिद 3 से डिवाइड हो गया 3 ताइमस में अब 3 से डिवाइड होगा 1 ताइमस में तो इसका factor लिखेंगे पहले 2 इंटू 2 इंटू 5 इंटू 3 भी 3 ताइमस रिपीट हो रहा है 3 इंटू 3 इंटू 3 ठीक है तो यह हो जाएगा 2 का square इंटू 3 raised to the power 3 या 3 cube बोल सकते हो इंटू 5 ठीक है 5 का मैं लास्ट में लिख दिया हो 5 बीच में भी लिख दो होगे तो कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला आगे बढ़ते हैं इसका last question एक fourth problem जो fourth problem दिया है 3600 same procedure है LCM निकाल लेते है 3600 का पहले टू से divide कर लेते हैं तू से अगर divide करेंगे तो टू बन जा टू हो गया यह हो गया 16 इसको five से divide कर सकते हो यहां भी चाओ तो आप 50 कर ते ते दिविजन आप कैसी भी कर सकते को Εलसम बस आपको निकालना जो फैकटर होगा उसको आपको एकस्पोनेंट फिर विट करेंगे है three times में फिर three study visible है one times में तो इसके factor को अब लिख लो बहुत simple है two into यह one two three four times repeat हो रहा है two into two into two into two five two times repeat हो रहा है into five into five और three भी two times repeat हो रहा है three into three तो इसका answer आएगा two raised to the power four into five square into three square यह इसका final answer होगा तो यह हो गया exercise 13.1 का fifth question